नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक रहेगा ईवीएस के एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको हमने ऐड किया है। तो जिस बच्चे को अगर ईवीएस डिटेल से करनी है, क्योंकि यहाँ पर तो डिटेल से नहीं बता पाऊँगा क्योंकि हम एमसीक्यू करेंगे, अगर डिटेल से जिस बच्चे को करने हैं तो मैंने डिटेल से वीडियो डाल रखी है, वहाँ पर जाओ, प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ पर ईवीएस का फोल्डर मिलेगा और 35 से 40 वीडियो आपको मिल जाएंगी। वहाँ पर आपको लगभग ईवीएस का कोर्स क्या है कंप्लीट मिल जाएगा, तो वहाँ पर डिटेल से वीडियो भी आप कर सकते हैं। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आज का कि भारत के किस शहर को स्मोक सिटी ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन क्या है आपके सामने, स्मोक सिटी ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। तो आपके सामने ऑप्शन रहेंगे भाई दिल्ली, लखनऊ, कोलकाता और मुंबई। तो जो स्मोक सिटी है उसको कोलकाता को जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, कोलकाता जो है राइट आंसर आ जाएगा। तो सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। फिर है बताइए निम्न में से कौन एक कीट नहीं है। भाई कीट नहीं बताना है, तो खटमल भी क्या है, कीट है। मच्छर क्या है, कीट है। घरेलू मक्खी क्या है, कीट है। जो मकड़ी है, मकड़ी कीट नहीं होती है, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी जो है इसका राइट आंसर आ जाएगा भाई। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जंतुओं में होने वाला जो खुर वह फिर मुंह पक्का रोग होता है किसके कारण उत्पन्न होता है। तो सिंपल सी बात है, जो मुंह पक्का रोग है ये विषाणु के कारण होता है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, जीवाणु नहीं भाई, कवक नहीं, प्रोटोजोआ नहीं, विषाणु के कारण होता है, तो डी जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है कि भारत की जनसंख्या में जो ऋणात्मक वृद्धि दर हुई वह किस दशक में दर्ज की गई थी। तो 21 या 31 में, 11 या 21 में, 41 या 51 में, या 31 या 41 में। तो इसका राइट आंसर क्या है, ए हो जाएगा। 21 और 31 में क्या है, वृद्धि दर को क्या किया गया था, दर्ज किया गया था ऋणात्मक। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन अजैव और नवीकरणीय है। तो क्या बताना मेरे को, वह संसाधन बताना है चार ऑप्शन में से जो अजैव और नवीकरणीय है। तो लौह अयस्क नहीं होता है, पशुधन नहीं होता है, जंगल नहीं होता है, जल जो है यह क्या है, अजैव और नवीकरणीय है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर सी आ जाएगा। अगर आप किसी को अजैव या इनमें प्रॉब्लम है तो डिटेल से मैंने स्पेशल वीडियो डाल रखी है इसकी, जिससे आपके सारे डाउट क्या है क्लियर हो जाएगा। अनवीकरणीय कौन सा होता है, नवीकरणीय कौन सा होता है, जैव कौन सा होता है, अजैव कौन से होते हैं, अपघटक कौन से होते हैं, ये सभी चीज़ें मैंने डिटेल्स वाली वीडियो में देख सकते हो जाकर। नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या रहेगा। देखिए, सतत विकास के लिए आवश्यक है, तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से बताना है। जैविक विविधता का संरक्षण ये सतत विकास के लिए आवश्यक है, ठीक है। प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण ये भी ठीक है। निर्धनता को घटाना ये भी ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा डी जो है राइट आंसर हो जाएगा। ये सभी क्या है, सतत विकास के लिए क्या है, आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जिस बच्चे को बायोम वाले चैप्टर में दिक्कत रहती है उसका भी मैंने स्पेशल वीडियो बनाया हुआ है, तो बायोम की भी देख सकते हो क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बन जाता है। तो किस बायोम में प्राथमिक उत्पादकता सर्वाधिक पाई जाती है, अच्छा क्वेश्चन है, तो बताइए। चार ऑप्शन है, रोम सागरीय, मानसूनी, विषुवतीय या टैगा। तो जो विषुवतीय वन है इसमें क्या है, प्राथमिक उत्पादकता सबसे ज़्यादा पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। फिर उसने पूछा है जो बीओडी है, बीओडी की मात्रा जो फुल फॉर्म है ये बताइए। बीओडी की फुल फॉर्म पूछिए यहाँ पर, तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन जो डिमांड होती है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड जो है इसकी फुल फॉर्म रहेगी। देखते हैं कौन सा ऑप्शन रहेगा। बी जो है इसका राइट आंसर रहेगा, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। फिर है जो मैदानी क्षेत्रों में, मैदानी क्षेत्रों में सामान ढोने के लिए गधे व खच्चर का प्रयोग किया जाता है, तो जो पहाड़ी क्षेत्र है उसमें किसका प्रयोग किया जाता है? तो पहाड़ी क्षेत्र में तो भैंस का नहीं, घोड़े का नहीं, ऊँट का नहीं, तो भाई याक का क्या है पहाड़ी क्षेत्रों में प्रयोग किया जाता है, तो डी जो इसका राइट आंसर आ जाएगा। बेरी बेरी नामक रोग किससे की विटामिन की कमी से होता है? तो ये तो सभी को पता होगा भाई, विटामिन ए की कमी से कौन सा होता है, विटामिन बी की कमी से कौन सा होता है, सी की से कौन सा होता है, डी की से जैसे रिकेट्स होता है, बी की से बेरी बेरी रोग होता है, तो ये सभी को पता होगा। तो बेरी बेरी रोग पूछा है तो बी से क्या है, विटामिन बी से बेरी बेरी रोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा कि वन्य जीव को अत्यधिक नष्ट करने से क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन है कृषि में सहायता मिलती है, वन्य जीव को अत्यधिक नष्ट करने से क्या होगा? तो भाई ये ऑप्शन आपके सामने थे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। आहार श्रृंखला क्या है, असंतुलित हो जाती है, तो बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बताइए जो ग्रीन हाउस गैस है उसमें कौन सी गैस प्रमुख मानी जाती है, प्रमुख होती है? तो ये करने की भी जरूरत नहीं है, ये तो सभी को पता होगा क्योंकि बार बार हर साल कॉमन क्वेश्चन है। तो सी ओ टू जो है प्रमुख गैस मानी जाती है ग्रीन हाउस में, कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये जो इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। नेक्स्ट है जो केचुआ है किसान को किस प्रकार से लाभ पहुंचाता है?
वैसे इसका आंसर सभी को पता होगा, पर क्या है ऑप्शन देखने के बाद यहाँ पर आप कंफ्यूज हो सकते हो, तो कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। सबसे पहली बात तो ये याद रखनी है, केचुए को किसान का मित्र कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये भूमि को क्या है, नीचे से खोखला कर देता है, तो इसलिए डायरेक्ट यहाँ पर कीटों को नष्ट कर देता है, ये कुछ नहीं आएगा, डायरेक्ट डी ऑप्शन आएगा कि भूमि को क्या है, खोखला कर देता है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, धुंध कोहरे का निर्माण किस प्रकार से होता है? ये भी कॉमन क्वेश्चन है। धुंध कोहरे का जो धुएँ प्लस कोहरे से क्या है, धुंध कोहरे का निर्माण होता है, तो सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। फिर है जो अल्पाइन, जो अल्पाइन नामक वनस्पति है ये कहाँ पर पाई जाती है? तो टुंड्रा जियोम में, सवाना जियोम में, मरुस्थलीय जियोम में या सागरीय जियोम में। तो अल्पाइन जो है ये टुंड्रा में पाई जाती है, तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, टुंड्रा जियोम में। ठीक है, फिर है नेक्स्ट देखिए, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ये सारे बायोम से बने हुए हैं और बायोम का चैप्टर आप डिटेल से देखोगे तो सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे। तो कैम्पोज घास जो है किस बायोम के अंतर्गत आते हैं? जो कैम्पोज घास है ये उष्णकटिबंधीय घास होता है, उस बायोम के अंतर्गत आते हैं। तो कौन सा ऑप्शन रहेगा? तो बी जो हमारा राइट आंसर रहेगा कि कैम्पोज घास जो है उष्णकटिबंधीय घास बायोम के अंतर्गत आते हैं। तो इस प्रकार से और क्वेश्चन देख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो कुंज वन है ये कहाँ पर वितरित है? साइबेरिया में, भूमध्य सागरीय क्षेत्र में, उत्तरी अफ्रीका में, अरब में। तो ये भी बायोम वाले में से बता रखा है, जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र है उसमें क्या है, कुंजवन का क्या है, विस्तृत है। तो बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। नेक्स्ट है कि जो पारिस्थितिक तंत्र को उत्पादकता को प्रभावित तथा नियंत्रित करने वाले कारकों को सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है, तो क्या होता है? ऑप्शन आपके सामने देखिए, ज्वार या फिर जलीय प्रवाह या जीवाश्म ईंधन या सौर्य विकिरण। तो इसने बोला है भाई पारिस्थितिक तंत्र को उत्पादकता को प्रभावित करने के कारण कौन सा होता है, सौर्यक होता है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, डी। जो सौर्यक विकिरण है यह क्या है, इसको सर्वाधिक महत्वपूर्ण करता है या क्या है, इसको नियंत्रित करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा भाई। नेक्स्ट है कि जो सोलर कुकर है, सोलर कुकर सूर्य की किन किरणों से ऊर्जा अवशोषित करता है? अच्छा क्वेश्चन है। पैराबैंगनी किरणों से करता है, दृश्य प्रकाश किरणों से करता है, अवरक्त किरणों से करता है या दीर्घ तरंगों से करता है। जो सोलर कुकर है यह सूर्य की जो दीर्घ तरंगे होते हैं उनकी क्या है, ऊर्जा को क्या है, अवशोषित करता है, तो दीर्घ तरंगों से। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। नेक्स्ट है कि तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है, किसके कारण जल जाती है? तो जो तालाब होता है तैरने वाला, तो उसमें क्या होता है, क्लोरीन होती है, तो क्लोरीन के कारण क्या है, त्वचा जल जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, फिर है पृथ्वी पर जीवन के अस्तित्व की सबसे बड़ा भय क्या है या डर क्या है? तो चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से बताना कौन सा। वनों के कटाव के कारण, देखो भय तो चारों ऑप्शन में से क्या है, खतरनाक है या हमारे लिए हानिकारक है, पर जो इसने बोला सबसे बड़ा कौन सा हो सकता है? वनों के कटाव के कारण। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। विकिरण के कारण, मरुस्थलीकरण के कारण या मृदा के कारण? नहीं, ये क्या है, एकदम सबसे बड़ा भय नहीं है। जो विकिरण है ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा अस्तित्व खत्म करने वाला है। तो बी जो हमारा राइट आंसर या बेस्ट ऑप्शन जो रहेगा वह है बी रहेगा इसमें से, तो बी जो हमारा राइट आंसर आ जाएगा। फिर है नेक्स्ट, जो विश्व वानिकी दिवस है कब मनाया जाता है? 20 मार्च को, 5 जून को या 16 सितंबर को? 5 जून को भी आप सभी को पता होगा क्या मनाया जाता है। 16 सितंबर का भी हम पिछली वीडियो में जिक्र कर चुके हैं। तो एक ही ऑप्शन बचता है 20 मार्च। तो 20 मार्च को क्या है, विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। तो आज की वीडियो में हम इतना ही करेंगे, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। फिर बता रहा हूँ, किसी बच्चे को अगर डिटेल से करने हैं ईवीएस के टॉपिक तो वह प्ले लिस्ट में जाए और वहाँ पर जाकर देखे। तो थैंक यू स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।